नमस्ते दोस्तों मनुरे सोई में आपका स्वागत है आज मैं बना रही हूं पनीर मलाई कोपता इसके लिए मैंने जीरा खड़े मसालों में आदा चमत जीरा है दो तीन लॉंग हैं दो हरी लाइची हैं 10-12 काली मिर्च हैं 2 सुकी लाल मिर्च एक दालचीनी का टुकडा दो तेज पर यह हूगए है पंद्रा काजू है एक बड़ी प्याज है लैसुन है अध्रक का टुकडा है और टमाटा है इसके लिए मैंने लिया है एक चमत तेल इसमें डालेंगे एक इसको थोड़ा सा तड़कने देएंगे ये देखिए मसाले मेरे तड़क देए अच्छी ना से और इसमें डालेंगे प्याड मोटी-मोटी चॉप करेंगे ये जावा बरी तुमेंगे आपशन नसे नदाबेंगे जाए रभी जान तोड़ा साथ जाए नाशी Empire इसको ठोड़ा सा भूणेड़े इसमें डाल देगों डालेंगे, निल नाRIA कार चुन्त अमस्ति थोड़ा सा देंगे, निल दस बारा काजुंगे तोड़ी सी प्याज हलकी सी मुलाइम हो जब तक इसको भूनी हुए देखिए प्यास थोड़ी सी नरम हो गया है अभी सम डालेंगे मैंने दो टमाटर लिए तोड़ी नमक से तमाटर जल्दी जल जाते हैं नज़ तब तक को तोड़ी निटो टपके पताएंगे गौटे में दल्दी नहीं हमें अभी में तोड़ी घंगे दखेंगे जल तक करते हम दोट़ी जाते हैं हम थी तक कलाएं से तक भी तब आई है आइसको निकाल लेंगे, बॉल में इसको धंडा करेंगे, धंडा करना गे बाद किसेंगे ये देखिए, इसको धंडा करेंगे इसको पीस ती हूँ मैं, अब मैं दिखाती हूँ आपको, पनीर मैस करते हैं यह देखे 200 ग्राम मैंने पनीड लिया है यह देखे इसके लिए मैने पनीड लिया है 200 ग्राम से थोड़ा से ज़्यादा है और यह दो आलू लिए वे उबले हुए यह कॉन प्लॉ लिया है अब इसको मैस करते हैं इसको हाट से तोड़ लेंगे अच्छे से, यह देखे इस तरह, इसको अच्छे से मेज करना है, यह हो गया है, और यह आलू है, इसको मैं कद्दूगस करके डालूँ यह से, अच्छे से कर लेंगे इसको, अच्छे से कर लेंगे इसको, आलू और पनीर को में ला लेंगे अच्छे से, अच्छे से कंदम डालेंगे, यह मेरा दो चमच कॉन फ्लोरेस में आदा भी डालूँगी, देखते हूं जरूत पड़ेगी तो और डालेंगे, इसमें डालेंगे, थोड़ा से चॉप करा अधरक, और यह धनिया, इसमें ङालएंगे, थोड़ा से नमक, इसमें आप चाहें तो इसमें मैदा भी डाल सकते हैं मैंने कॉन प्लॉट डाला है अच्छे ज़सको मिला लेंगे यह देखिए इस तरह से यह मिल गया अजया देखिए थोड़ा से हाथ में मैदा लेके अब इसकी मन चाहें से आप दे सकते हैं गोल बनाना चाहें गोल तोड़ा से मैदा में डीप करके सूखा वाला मैदा उसको ऐसे थोड़ा थोड़ा लगाए इस तरह से यह देखिए आपका जो बन करें आप वो से बना सकते हूं मैं इस तरह बना रही हूं यह देखिए थोड़ा सुखा मैंदा ले लेंगे इसको मैंदे को लगा लगा के मैंदे से यह क्या है कि फटेंगे निया बागी तमनस में कॉंपलर डाल रखा है यह देखिए इस तरह से इसी तरह मैं सारे बना लेती हूं यह मसाला मेरा ठंडा हो गया अब इसको मैं पीस लेंगे और यह तेल ज्यादा गरम नहीं करना है हलका सा रखना है इसमें यह फ्राइ कर लेंगे पोकते इसमें आपको इभी मंचारा काड दे सकते हैं मैंने इस तरह से बनाएंगे आज बिल्कुल मीडियम रखने है तेज आज ने रखनी है यह तो अंदर से बिल्कुल कच्च रह जाएंगे और बार से एक दम बोह जाएंगे ब्राउन तो इसलिए तल्की आज करना इसको कि मैं तरह करता है इसके लिए यह देखे इतना ब्राउन करना से ज्यादा नहीं करना से जड़ करके रहाएंगे यह उर झाला से एंड़ करोफने बास जाएंगे कर दो खकoda बास कर दोज़ में तरह कि था रहाएं नहीं जाएंगे टाएंगे लुझ जाएंगे इस तरह मनाने इसको ज्यादा ब्रून करेंगे काले काले अच्छे लगेंगे इस तरह से देखिए इस देखिए इस देखिए इस मलाई गुप्ति बनके तयार हैं अब इनको सब जीज की ग्रेवी बनाते हैं इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा थोड़ी हल्दी हल्किसी थोड़ी डालेंगे कस्मीरी लाल मिर्च अब इसमें यह पेस्ट हमने बनाया था यह डाल दीगे अक्षे टोड़ी है JEFF छिलावा चलाते रहने, नहीं तो यह दिमूचा से निपचाएगा, इसमें पोपा सपाले, आपची तरहां से घूनीगे नमक नाखन, घुरिष के साथ Radu, अग्षाइब दो तिन मेट के लिए बटाएंगे नीदी मेच में थोड़ सी डालेंगे चीनी अग्षाइब दो तिन में और मेरे घर की मलाई है जो मेरी दो तीन चमच मलाई डालेंगे क्रेम डाल सकते क्रेम नहीं है तो मलाई डाल सकते हैं यह मैंने मलाई डाली है तेल उपनाने तक, तो मसाला मेरा भून चुका है, तेल उपना गया है, ग्रेवी अपने हिसाफ से रख सकते हो, कम जादा पतली चाहिए, गाड़ी चाहिए, मैं थोड़ा सा पानी डालूँ इसके अंदर, थोड़ा सा डालें इसमें दनिया, और थोड़ी सी, थोड़ी सी कसूरी में दालें इसको, तो देखे, थोड़ा सा डालूँ इसमें गरम पानी, पानका जोड़ा, तो देखे, प्रेवी भी तयार है, कोपते तयार है, यह देखे, मलाई कोपता बनके तयार है, अब उसमें गरेवी डाली म्योग पड़ से, इस तरह, यह देखे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा, जन्या, थोड़ी सी यह मलाई है, घर की यह दूर पे जमती हो वाली मलाई, करीम भी डाल सकते हैं, और इसमें मलाई भी डाल सकते हैं, यह देखिए, मलाई कोपता बनके तयार है, देखे, मलाई कोपता बनके तयार है, इसको पराँठा अरल अच्छा पराँठा चापाति से खाईए, बहुत अच्छा लगता है उससे, लच्चा पराटे से जाट अच्छा लगता है ये